Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं जीरा राइस झटपट से और बिल्कुल अलग तरीके से बनाएंगे। इस तरह से आपने कभी भी नहीं बनाए होंगे। तो चलिए फिर देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने एक ग्लास बासमती राइस लिए हैं और उसी बर्तन में मैंने इसे डाल दिया है जिसमें मैं बनाने वाली हूँ। तो पहले हमें क्या करना है, राइस को अच्छी तरह से मसल मसल कर धोना है, क्योंकि बाद में हमें इसे बिल्कुल भी टच नहीं करना। तो चलिए पानी डालते हैं इसे इसमें और धो लेते हैं इसे अच्छी तरह से। जब तक धोएंगे जब तक इसमें से बिल्कुल क्लीन पानी ना दिखाई देने लग जाए। तो इसे अच्छी तरह से मसल लेती हूँ। तो ये देखिए कितना गंदा हो गया ना पानी। तो ये बिल्कुल क्लीन होना चाहिए पानी, तब तक इसे अच्छी तरह से आप धो लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, मैंने तीन चार बार पानी से अच्छी तरह से धो लिया है। अब हम पानी इसमें ऐड करेंगे उतना जितना हमें इस चावल के लिए चाहिए। तो एक गिलास मैंने बासमती राइस लिए हैं ना, तो दो गिलास से दो तीन चम्मच ऊपर मैं इसमें पानी डाल दूंगी और इसे भीगने के लिए रख देंगे कम से कम दस से पंद्रह मिनट। तो पंद्रह मिनट भीगने के बाद ही हम इस, इसे आगे बनाना स्टार्ट करेंगे। तो चलिए पानी मैंने डाल दिया है, आप देख रहे हैं दो गिलास से दो तीन चम्मच ऊपर। तो मैं इसे कर दूंगी कवर और इसे हम रेस्ट पर रखते हैं पंद्रह मिनट। तो देखिए फ्रेंड्स, पंद्रह मिनट हो चुके हैं, चावल बहुत अच्छी तरह से फूल चुके हैं और इसे हमें अब अभी नहीं टच करना है। तो अब मैं डालूंगी इसमें आधा चम्मच साबुत जीरा, क्योंकि जीरा राइस है। और अब हम इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो नमक आप ध्यान से डालिएगा क्योंकि हमें इसे किसी ना किसी सब्जी के साथ इस्तेमाल करना है, खाना है, तो उतना ही नम-, नमक इसमें ऐड कीजिए। और एक चम्मच मैंने भरकर डाल दिया इसमें देसी घी। कुकिंग ऑयल भी डाल सकते हैं आप इसमें, लेकिन देसी घी से बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। तो चलिए अब ये हमने सभी चीज़ें इसमें डाल दी हैं। फ्लेम करते हैं ऑन और रख देते हैं पैन को फ्लेम के ऊपर। तो ये देखिए इसे एक बार हल्का सा चला देते हैं। और फ्रेंड्स, अब इसे मैं हाई फ्लेम पर कम से कम तब तक बो-, अम, पकाऊंगी जब तक इसमें बॉइलिंग स्टेज ना आ जाए। तो कवर कर दिया है मैंने। तो ये देखिए बॉयल होना स्टार्ट हो गया है। तो मैंने एक बार फिर इसे चला दिया। बस इसे अब मैं कर दूंगी कवर और पाँच मिनट में ये चावल हमारे बनकर तैयार होंगे। फ्लेम कर देंगे लो। तो लीजिए पाँच मिनट हो गए हैं, चावल बहुत खिला खिला बनकर तैयार हुआ। आप देख रहे हैं, रेस्ट पर रखते हैं इसे दो से तीन मिनट और फ्लेम मैंने बंद कर दी है। फिर करेंगे इसे सर्व।
तो लीजिए, चावल देखिए कितने बढ़िया खिले खिले बने हैं, बिल्कुल मोतियों की तरह चमक रहे हैं और एक एक दाना इसका अलग है, बिल्कुल भी नहीं चिपके। इस तरह से आप बनाकर देखिए, आपको ये बहुत बढ़िया लगने वाले हैं चावल। किसी भी सब्जी के साथ, दाल के साथ इसे इंजॉय कर सकते हैं फ्रेंड्स। पार्टीज़ वगैरह में अगर आप इस तरह से राइस बनाएंगे ना तो सभी वाह वाह आपको ज़रूर देंगे। तो ये देखिए एक दाना गिर गया है, ये देखिए कितनी अच्छी तरह से ये फूल कर तैयार हुए हैं। तो कैसी लगी आपको ये मेरी सिंपल सी रेसिपी? अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब।